बर्थडे स्पेशल शाहरोग की इस फिल्म से बॉलेवुड में डेवब्यू कर चुके हैं अबराम किया था गजब का डान्स बॉलेवुड के किंग खान याने की शाहरोग खान के छोटे बेटे अबराम खान आज 27 माई 2018 को पूरे पामच साल के हो गए हैं इस पर उनकी मा गौरी खान ने भी स्पेशल तरीके से विश किया है लेकिन बता दें कि अबराम भी फिल्मों में काम करने वाले हैं क्योंकि यह बात बहुत कम लोग जानते हैं कि अबराम एक साल की उमर में बॉलेवुड में डेव्यू कर चुके हैं जी हाँ अबराम को पहली बार साल 2014 में फरह खान द्वारा निर्देशित की गई फिल्म हैपी न्यू इयर में देखा गया था अबराम को फिल्म के उस सीन में देखा गया था जब फिल्म के क्रीडिट सीन आने पर शाहरोग खान बेटे अबराम के साथ नाजते नजर आये अबराम के इस कैमियो रोल की खूब प्रशन सा भी हुई थी लेकिन इस बात को शायद ही कोई जानता हो कि साल 2001 में आई करण जहर की सुपर हिट फिल्म कभी खुशी कभी गम में शाहरों के बचपन का रोल उनके ही बड़े बेटे आर्यन ने किया था बात करें अबराम के बर्थ डेविश की तो उनकी मा गौरी खान ने अबराम की फोटो शेर करते हुए उन्हें जन दिन की शुब कामनाई दी है दरसल गौरी ने अपने ट्विटर अकाउंट पर अपने बेटे अबराम की फोटो शेर कर लिखा है पी डे माई गोर्जस